Hello friends, welcome to all of you. G1 Education में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। हम बात करने वाले इस वीडियो के अंदर काफ़ी ज़बरदस्त अपडेट के बारे में, काफ़ी बड़ा अपडेट है। जी हाँ, CHO vacancy के रिगार्डेड अपडेट अपन लेकर आए हैं और CHO new vacancy generate हो चुकी है, उसके रिगार्डेड नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। तो पूरी जानकारी लेंगे इस वीडियो के अंदर कि CHO vacancy कहाँ की है, क्या पोस्ट इसके अंदर रहने वाली है, यानी कितनी पोस्ट इसके अंदर रहने वाली है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, क्या सिलेक्शन क्राइटेरिया रहेगा, क्या एज लिमिट रहेगी, क्या सैलरी पैकेज रहेगा और किस तरीके से ये वैकेंसी का एप्लीकेशन होगा, यानी फॉर्म किस तरीके से आप भरेंगे, पूरी डिटेल्स के साथ इस वीडियो के अंदर अपन बात करेंगे। तो चलेगा, मैं सेशन को, वीडियो को स्टार्ट करता हूं। सेशन को लाइक शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी तक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो कि पहुंच जाए। चलेगा, इस वीडियो के अंदर अपन मोटी मोटी बातें बताऊंगा मैं आपको जो कि इंपॉर्टेंट है आपके लिए, जो कि आपको याद रखनी है और इंपॉर्टेंट पॉइंट ही मैं बताऊंगा क्योंकि पीडीएफ काफी बड़ा है, तो सारी जानकारी आप पीडीएफ से देख लीजिएगा। पीडीएफ को मैं ऑलरेडी आपको टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल करवा चुका हूं। चलेगा, यहां पर देखिएगा जो पोस्ट है आपकी हरियाणा CHO की वैकेंसी है, national health mission haryana से ये वैकेंसी है और इसके अंदर पोस्ट रहने वाली है सात सौ सत्तासी पोस्ट, seven hundred eighty seven post इसके अंदर रहने वाली है, जिसके अंदर seven hundred seventy one post new post है और 16 पोस्ट बैकलॉग की जो पोस्ट बची हुई है वो है, यानी टोटल पोस्ट आपकी रहने वाली है 787 पोस्ट यहाँ पर रहने वाली है। और CHO vacancy है, यानी CHO vacancy health and wellness centre पर पोस्टेड रहते हैं, CHO सब सेंटर पर पोस्टेड रहते हैं और सब डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पर आपको पोस्ट अवेलेबल करवा रखी है, कितनी पोस्ट किस डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग है, टोटल पोस्ट आपकी कितनी है, 787 पोस्ट आपके सामने है जो कि इस वैकेंसी के अंदर रहने वाली हैं। और सबसे अच्छी बात है इसके अंदर ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, ऑल इंडिया कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकता है, याद रखिएगा। चलेगा, आगे बात करते हैं तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने दे रखी है, W W W dot N H M Haryana dot government dot in. इसको जैसे आप गूगल करेंगे तो आपके सामने पूरा ऑफिशियल पेज ओपन हो जाएगा और ऑफिशियली जानकारी आपके सामने आ जाएगी। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात अपन करें तो फॉर्म कब से भरना स्टार्ट हो जाएंगे, तो फॉर्म इसके आज से ही भरना स्टार्ट हो जाएंगे, यानी 20 मार्च 2022 बाई 10 ए एम से, यानी 10 बजे से, सुबह 10 बजे से आपके फॉर्म स्टार्ट हो गए, यानी स्टार्ट हो चुके हैं, आज से इसके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। और लास्ट डेट इसकी रहने वाली है, क्लोजिंग डेट आपके सामने मेंशन है 6 अप्रैल 2022, यानी 6 अप्रैल 2022 तक शाम 5 बजे तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यानी आज 20 तारीख से लेकर 6 अप्रैल 2022 तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन मोड से आपका फॉर्म अप्लाई होगा। उसके बाद जब आप फॉर्म अप्लाई कर देंगे तो आपका जो सिलेक्शन क्राइटेरिया रखा गया है इस वैकेंसी के अंदर वो है आपका टेस्ट, यानी ओएमआर बेस्ड आपका एग्जाम होगा। और वो कब होगा सर? वो 24 अप्रैल 2022 को होगा। 24 तारीख को, 24 अप्रैल 2022 को, यानी आज से एक महीना मान के चलेगा, अगले मंथ में यानी 24 अप्रैल को आपका एग्जाम है। 10:30 बजे से लेकर 12:30 बजे 2 घंटे तक का आपका एग्जाम रहेगा। उसके बाद बात करें तो पूरी प्रोसेस यहां पर अवेलेबल करवा रखी है कि एग्जाम होने के बाद आपका रिजल्ट आ जाएगा, रिजल्ट आने के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और काउंसलिंग प्रोसेस रहेगी। वो दो से लेकर सत्रह मई तक रहने वाली है। कब तक? दो से लेकर सत्रह मई दो हज़ार बाईस तक रहने वाली है, याद रखिएगा। यानी पूरी जानकारी यहाँ पर आपको दे दी है, शेड्यूल कर दिया गया है कि आपका ये वैकेंसी कब तक कंप्लीट कर दी जाएगी। यानी सत्रह अप्रैल के बाद आपका इसमें अलॉटमेंट हो जाएगा और आपको डायरेक्टली ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। तो सिंपल सी बात है और पूरा शेड्यूल दिया हुआ है, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। जल्दी से जल्दी इसका फॉर्म अप्लाई कर दे और अपनी तैयारी को कंटिन्यू बना दे, क्योंकि काफी जबरदस्त वैकेंसी रहने वाली है और इसके अंदर अपॉर्चुनिटी काफी अच्छी दिए रखी है कि ऑल इंडिया कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं जिसके पास सीसीएस कोर्स अवेलेबल है। चलेगा, यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करें तो BMS, BSc nursing, post BSc nursing candidate यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं जिसके पास बीपीसीसीएचएन का सर्टिफिकेट है, जिसके पास बीपीसीसीएचएन का सर्टिफिकेट है वो यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। आगे इंपॉर्टेंट क्वालिफिकेशन, एकेडमिक क्वालिफिकेशन यहाँ पर अवेलेबल है, तो कंप्लीट पीडीएफ मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा टेलीग्राम चैनल पर, वहां से इसको डाउनलोड करके आप पूरा देख सकते हैं। मैं मोटा मोटा और इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बता रहा हूं। चलेगा, अदर क्वालिफिकेशन की बात करें तो एज लिमिट यहाँ पर रहने वाली है एटीन टू फोर्टी टू ईयर्स, अट्ठारह से लेकर बयालीस साल के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर रिलैक्सेशन भी, जो रिजर्व कैटेगरी है वहां पर रिलैक्सेशन भी अप्लाई होगा। उसके बाद आगे बात करें तो हिंदी और संस्कृति, हिंदी और संस्कृत लैंग्वेज यहाँ पर मैट्रिमोन जो मैट्रिकुलेशन लेवल है वहां पर होनी चाहिए। उसके अलावा आगे बात करें यहाँ पर तो यहाँ पर जो नेक्स्ट सी पॉइंट दिया हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है, साफ लिखा हुआ है। अभी तो आप सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जब आफ्टर सिलेक्शन आपका हो जाएगा, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा, तो उसके बाद आपको within two month, within two month after the CHO joining, दो महीने के अंदर अंदर आपको अपना रजिस्ट्रेशन चेंज करवाना पड़ेगा। कहां पर? Haryana state nurses and midwife counselling Panchkula में आपका क्या करवाना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन चेंज करवाना पड़ेगा। अभी तो ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, उन्होंने एलिजिबल माना है सभी को, लेकिन जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, सिलेक्शन होने के बाद आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी, तो ज्वाइनिंग होने के बाद विद इन टू मंथ में आपको अपना रजिस्ट्रेशन चेंज करवाना होगा। लिखा हुआ है all selected candidate should required to be registered with the respective counselling of Indian medicine Haryana या फिर Haryana state nurses and nurse midwife counselling Panchkula और central counselling of Indian medicine और Indian nursing council Delhi within two month after the joining of the M L H P cum C H O, यानी ज्वाइनिंग के बाद आपको विद इन टू मंथ में अपना रजिस्ट्रेशन चेंज करवाना होगा और ये पॉइंट आपको याद रखना है। बाकी सभी कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, सभी को यहाँ पर एलिजिबल माना गया है। आगे बात करें इसके अंदर सैलरी की, तो इसके अंदर सैलरी आपकी रहने वाली है, सैलरी आपकी रहने वाली है पच्चीस हजार रुपए, सैलरी आपकी रहने वाली है पच्चीस हजार रुपए विद इंसेंटिव आपको यहां पर दिया हुआ है। उसके बाद आगे आगे अपन बात करें तो इसके अंदर इंसेंटिव रहेगा पंद्रह हजार रुपए, इंसेंटिव आपका रहेगा पंद्रह हजार रुपए, याद रखिएगा। और आफ्टर फाइव ईयर आपको सभी सभी जो फैसिलिटी है वो अवेलेबल करवा दी जाएगी। और अड़तालीस सौ अड़तालीस सौ फोर्टी एट हंड्रेड यहाँ पर आपकी पे ग्रेड रहने वाली है। काफी इंपॉर्टेंट है। आप कहेंगे सर परमानेंट नहीं है, सर परमानेंट ही है, मान के चलेगा परमानेंट ही है, क्योंकि सारी फैसिलिटी आपको अवेलेबल हो जाएगी तो परमानेंट के अंदर ही ऐसा होता है, परेशान बिल्कुल भी नहीं होना है। चलिएगा आगे बात करते हैं सर इसके अंदर फीस क्या रहेगी एग्जाम फॉर्म भरने की। सर इसके अंदर जो आपका फॉर्म फिल करने की फीस रहेगी, जनरल कैटेगरी, जनरल जो जनरल कैटेगरी है उसके कैंडिडेट के लिए हंड्रेड रुपीज और अदर कैटेगरी के अंदर यहां पर फिफ्टी रुपीज यहां पर रहेगी। S C S T E W S सभी कैटेगरी का, सभी कैटेगरी के लिए यहां पर कितने रहेंगे, फिफ्टी रुपीज रहेगी। यानी फीस का कोई मैटर नहीं है, सब अप्लाई कर सकते हैं। जनरल के अंदर हंड्रेड रुपीज, बाकी अदर के लिए यहाँ पर फिफ्टी रुपीज रहने वाली हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका सिलेबस दिया हुआ है कि आपका जो एग्जाम होगा, आपका जो एग्जाम होगा अभी नेक्स्ट मंथ के अंदर, उसके अंदर सिलेबस क्या रहेगा। तो सिलेबस आप देख सकते हैं यहाँ पर BMS basic BSc nursing post BSc nursing syllabus of CCIM और आईएनसी के अंदर जो भी किया है उसका 60% सिलेबस कवर होगा, यानी जितने क्वेश्चन आएंगे उसका 60% सिलेबस यहां पर कवर होगा। उसके अलावा जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स 10% कवर होगा। उसके अलावा रीजनिंग और मैथमेटिक्स एप्टीट्यूड 10% यहां पर रहेगा। उसके अलावा reproductive maternal newborn child health plus adolescent यानी R M A N C H plus A जो है प्रोग्राम है उसके अकॉर्डिंग जो टॉपिक है, बड़ा टॉपिक है, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे आपका टेन परसेंट क्वेश्चन कवर किए जाएंगे। उसके अलावा आपका जो शेड्यूल के अंदर था, जो आपने नर्सिंग किया हुआ है उसके अंदर जो भी क्यूरिकुलम में जुड़ा हुआ सिलेबस था उसका टेन परसेंट यानी टोटल मिलाकर यहाँ पर हंड्रेड परसेंट आपका हो जाएगा। ठीक है, तो आगे बात करें तो ओएमआर सीट बेसिस आपका एग्जाम होने वाला है और बाकी सारी डिटेल्स आप पीडीएफ में देख सकते हैं, सारी डिटेल आपको अवेलेबल करवा रखी है, पीडीएफ में आपको अवेलेबल करवा दूंगा या ऑफिशियली वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और जो भी टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हैं वहां पर जुड़ जाएगा, क्योंकि सारी जानकारी सभी अपडेट्स आपको वहां पर अवेलेबल रहते हैं। तो उम्मीद है सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। जो जानकारी आप चाहते हैं, अगर फिर भी कोई पॉइंट्स यहां पर छूट गया है तो आप बता सकते हैं, आप पूछ सकते हैं, आप कमेंट कर सकते हैं, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। ठीक है, तो ये आपकी CHO vacancy थी जो कि न्यू वैकेंसी है, हरियाणा स्टेट से रहने वाली है। सात सात सौ सत्यासी post, seven hundred eighty seven post यहाँ पर रहने वाली है। ऑल इंडिया कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, जिसके पास सीसीएच है वो अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अंदर एग्जाम होगा, एग्जाम आपका नेक्स्ट मंथ को होगा। नेक्स्ट मंथ के अंदर डेट आपको बता दिया है, चौबीस अप्रैल को आपका एग्जाम होगा। चौबीस अप्रैल को, ट्वेंटी फोर अप्रैल को आपका एग्जाम होगा। उसका रिजल्ट आने के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन दो से लेकर सत्रह मई तक आपका रहने वाला है। उसके बाद आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी और सैलरी काफी अच्छी रहने वाली है, पच्चीस हजार यहाँ पर फिक्स सैलरी है। उसके बाद पंद्रह हजार रुपये आपका इंसेंटिव रहने वाला है। तो उम्मीद है इसके अंदर जो भी जानकारी थी आपको समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी कोई डाउट, फिर भी कोई क्वेश्चंस आपका रहता है तो कमेंट सेक्शन के अंदर आप पुट कर दीजिएगा, आपका आंसर मिल जाएगा, आपका जो भी डाउट होगा सोल्व कर दिया जाएगा। बाकी जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं जल्दी से जल्दी कर दीजिएगा और अपनी तैयारी को स्टार्ट कर दीजिएगा, क्योंकि काफी जबरदस्त, काफी इंपॉर्टेंट वैकेंसी रहने वाली है और सबसे अच्छी अपॉर्चुनिटी ये दी है कि ऑल इंडिया कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। चलेगा, इस वीडियो को यहीं पर फिनिश करता हूं। अगर जानकारी समझ में आई है तो इस जानकारी को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा ताकि सभी तक पहुंच जाए, सभी इस जानकारी को ले सके। चलिएगा, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए बने रहे G1 education. Thank you very much.